हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Chand Canteen में। आज मैं आपके लिए लाई हूँ हरे भरे गर्मा गर्म मटर के पराठे। इसे बनाने के लिए हम आधा केजी आटा लिए हैं और टेस्ट के अनुसार से नमक और इसमें कलौंजी और अजवाइन है जो एक टीस्पून के लगभग है, इसे हम डाल देंगे। और इसमें हम एक टीस्पून या दो टीस्पून के लगभग हम इसमें ऑयल डालेंगे और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आटा सानते वक्त हल्का सा ऑयल डालने से हमारा पराठा अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट बना रहता है। और इसमें हम हल्का हल्का पानी डालते जाएंगे और इसका सॉफ्ट डो बना के तैयार करेंगे। जिस तरह से रोटी का डो बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से इसका बिल्कुल सॉफ्ट डो बना लेना है। इसको ना ज़्यादा टाइट करना है ना ज़्यादा इसको सॉफ्ट बनाना है। देखिए हमारा आटा बिल्कुल तैयार हो गया। अब इसे हम ढक के कम से कम दस से पंद्रह मिनट के लिए इसे हम रख देंगे। स्टफिंग बनाने के लिए हम हल्का सा धनिया पत्ता लिए हैं और चार हरी मिर्च और ये मीठी वाली हरी हरी मटर और ये चार से पाँच लहसुन की कलियाँ। अब हम मसाला लेंगे। ये साबुत मसाला है। एक टीस्पून धनिया लिए हैं, एक टीस्पून जीरा और एक टीस्पून सौंफ। देखिए हम सभी खड़ा मसाला ले लिए हैं, इससे टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा। अब हम मिक्सी के जार में डाल देंगे सभी खड़ा मसाला और अपना हरा हरा ताज़ा ताज़ा मटर इसमें डालेंगे। इसे दरदरा ही पीसना है और हल्का हल्का मिक्सी चला के इसे पीसना है। देखिए हम चेक कर लेते हैं हमारा कैसा हुआ। बस इसी तरह का होना चाहिए, कुछ खड़ा खड़ा, कुछ आधा और पिसा हुआ, इसी तरह से रहेगा तो हमारा स्टफिंग बिल्कुल बेस्ट बनेगा। अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए पैन लिए हैं, उसमें दो टेबल स्पून के लगभग हम इसमें ऑयल डाले हैं और एक मीडियम साइज़ का प्याज है जिसे हम छोटे-छोटे पीसेस में काट लिए हैं। इसे हम हल्का हल्का चलाते हुए इसी तरह से हम इसे भून लेंगे। अब इसमें लहसुन और मिर्ची को बारीक छोटे-छोटे पीसेस में काट के डाल दिए हैं और इसे भी हम भुनेंगे। जब तक ये हल्का हल्का ब्राउन नहीं हो जाता तब तक हम भुनेंगे। अब देखिए ब्राउन हो गया। अब जो हम मटर पीस के रखे हुए हैं उसे हम इसमें डाल देंगे। सभी के डाल के इसे हम चला लेंगे जिससे कि इसका प्याज नीचे से जले ना। धीरे धीरे इसी तरह से हम इसे चलाते हुए हल्का सा फ्राई कर लेंगे। फिर इसमें टेस्ट के अनुसार से हम इसमें नमक डालेंगे और एक टीस्पून हम इसमें डालेंगे काली मिर्च और जीरा। एक टीस्पून काली मिर्च और जीरा और एक टीस्पून चाट मसाला और हाफ टी स्पून के लगभग हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून गरम मसाला। अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
और इसे मिक्स करके हल्का हल्का सा हम इसे फ्राई करेंगे। और इसमें हम डालेंगे दो टेबल स्पून के लगभग बेसन और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बेसन को कच्चा नहीं रखना है, इसे हमें पका लेना है, इसीलिए हम इसे हल्का सा चला लेंगे और इसे हम ढक के छोड़ देंगे। कम से कम दो मिनट के लिए हम इसे ढक के पका लेंगे। इसे होता है क्या कि आपके मटर में जितना भी मॉइस्चराइज़र है सभी बेसन आपका एब्जॉर्ब कर लेगा। और इसे हम दो मिनट इसी तरह से चलाते हुए हल्का सा भून लेंगे। अब इसमें हम धनिया का पत्ता डालेंगे। धनिया का पत्ता हम इसमें डाल देंगे और इसे भी हम हल्का सा सॉफ्ट होने तक हम इसे चला करके भून लेंगे। थोड़ी देर इसे इसी तरह से हम चला लेंगे और हमारा स्टफिंग तैयार हो जाएगा। अब हम आटा चेक कर लेते हैं। देखिए हमारा आटा बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। दो मिनट हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स कर लेने से और भी ये सॉफ्ट हो जाएगा। सभी लोइयों को हम काट लेंगे, फिर इसका हम बॉल तैयार करेंगे। उसके बाद हल्का सा सूखा फ्लोर लगा करके हल्का सा सूखा फ्लोर लगा लेंगे। उसके बाद इसे हम कटोरी का शेप देंगे। नीचे साइड हम मोटा रखेंगे और ऊपर के साइड में हल्का हल्का पतला करेंगे और स्टफिंग को डालेंगे। इसमें जितना स्टफिंग लगेगा उतना हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसको अंदर हल्का हल्का प्रेस डाल करके स्टफिंग को नीचे करते जाएँगे और आटा को हल्का हल्का धीरे धीरे बगल से लेकर के इसे लंबा के शेप में ही हम इसे बंद करेंगे। उसके बाद दोनों बगल से मोड़ते हुए सेंटर पे ला करके इसे एक गोलाकार का शेप दे देंगे। और एक हम आपको बना के दिखाते हैं। सूखा फ्लोर लगा लेंगे, उसके बाद इसे कटोरी का शेप देंगे और नीचे से मोटा और ऊपर से इसे पतला हम करेंगे और इसमें हम स्टफिंग को डालेंगे और इसको स्टफिंग को धीरे धीरे अंगूठा से दबाते जाएँगे, दबा देंगे। उसके बाद इसे लंबे के शेप में ही इसे हमें बंद करना है। लंबा के शेप में जब आप बंद कीजिएगा तो आपका ये खुलने का चांस ही नहीं होता है। लंबा के शेप में बंद करके इसे सेंटर पे ला करके इसे हमें गोल करना है। आप इसे कितना भी बेलिए कितना भी पतला हो जाएगा, लेकिन ये आपका बिल्कुल नहीं फटेगा। देख लीजिए, इसको बेलते जाइए, कितना भी पतला हो जाएगा लेकिन ये बिल्कुल आपका फटेगा नहीं और इससे ज़रा सा भी स्टफिंग बाहर नहीं निकलेगा। और ये आपका पराठा फूलना ही फूलना है, हंड्रेड परसेंट है इसमें कि आपका पराठा फूलेगा ही, क्योंकि ये जब फटेगा ही नहीं तो इसमें तो फूलना ही है।
देख लीजिए कितना पतला हम बनाए, बिल्कुल रोटी की तरह इसको हम पतला बनाए हैं। देख लीजिए ज़रा सा भी इसमें फटने का चांस ही नहीं है। हम सभी को हम बेल लिए हैं। देखिए ज़रा सा भी कहीं भी फटने का निशान है, ज़रा सा भी कहीं नहीं फटा है। सिर्फ हमारा अंदर का स्टफिंग हरा हरा ऊपर में दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये इतना पतला हम बेले हैं। अब इसे हम पकाएंगे। तवा गर्म हो गया, इसमें पराठे को डाल देंगे और नीचे के साइड में हल्का सा जब ये पक जाएगा तब इसे हम पलटा देंगे। उसके बाद इसे धीरे धीरे से पलटाते रहेंगे और नीचे के साइड जब हल्का सा ब्राउन हो जाएगा तब इसे पलट करके इसमें हम तेल लगा लेंगे। इसमें अच्छी तरह से हम तेल लगा देंगे, फिर पलट देंगे और फिर से हम पलट देंगे, जिससे कि दोनों साइड इसमें तेल लग जाएगा। और इसे देखिए तेल लगते के साथ ये कितना अच्छा फूलने लगा। एक भी पराठा ऐसा नहीं होगा जो कि नहीं फूलेगा। देखिए कितना सुंदर लग रहा है, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी लग रहा है। कितना सुंदर लाल लाल पराठा बन के तैयार हो गया। एक और पराठा आपको सेक के दिखाते हैं। नीचे में हल्का सा लगेगा, अब हम इसे पलटा देंगे और इसे हल्का सा नीचे में जब और ब्राउन हो जाएगा तब इसे फिर से हम पलटा देंगे। इसके बाद हम इसके ऊपर से हम तेल लगा देंगे और चारों ओर से हम तेल को फैला देंगे, फिर इसे हम पलट देंगे और इस साइड भी हम तेल लगा देंगे। और इसमें जैसे आप तेल लगाइएगा वैसे फूलना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि इसे पहले से ही पका लेना है। जब ये पराठा पक जाएगा तब ये इसमें हमें तेल लगाना है, तब ये अच्छी तरह से फूलेगा। आप तेल के जगह पे घी, रिफाइन किसी चीज़ का भी यूज कर सकते हैं। ये बिल्कुल ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। देखिए कितना सुंदर हमारा पराठा बनके तैयार हो गया। एक पराठा हम आपको तोड़ के दिखाते हैं, ये कितना सुंदर से फूला है। देखिए कितना अच्छा फूला है और अंदर का भी एक एक परत आपको दिखाई दे रहा है, एक एक दाना दिखाई दे रहा है और कितना पतला पतला बना है।
एक पराठा आपको हम पूरा खोल के दिखाते हैं। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।